वेल्कम टू अनलाइन क्लासे प्रेजेंटेट बाइ एम पॉब्लिक स्कूल बच्चो आज आपका सस्टी का टर्न है तो निकालेंगे अपने सस्टी की बॉक्स नमबर शिक्स हमारा पॉब्लिक फैसलिटीस बच्चो इस चैप्टर में हमें पताया जाएगा कि से यहीति पॉब्लिक फैसिलिटीरीटीज होती है ज्यçeक्ति और कि हम जाँ जाने की कार्ण Celtic睡 covid worker the deal कि और कें घौना की जाती हैं कि जो कि सिर्फ कारण की पतती हैं कि चोiska से तुख लिवर्म्हट ज़िए के जाती हैं किस तरह से कंच्छोल करते इसमें यहीं पढ़ेंगे वहतों इसमें मैं आपको वाटर के बाले बनाएं कि इन बेसिक नीड है सभी living beings के लिए living things living beings के लिए मतलब हम लोग सांस लेते हैं से कि हम हैं चिडियां हैं जानवर हैं सब इसमें आते हैं living जीवित हैं वो सब जो भी है उनको पानी की बहुत जरूरती बिना पानी के तो इंसान अपने आपकी कलपना भी नहीं कर सकता क्योंकि क्या आपको सो सकते हैं एक दिन पूरा बिना पानी कि आब एक दिन पानी नहीं आता घर में चॉक्षो तबाहियां मचला शुच्ट हो जाता था आज क्या नहीं आपको इसा जो मम्म्यां पर कितना प्यॉर है पानी उसकी भी वह सारी डीटेल्स रखते हैं तो इसके बाद ही लोग पुब्लिक फैसिलिटीस हमको बच्चों लोग हमको देती है यह पुब्लिक फैसिलिटीस और इससे फिर हमारा ही अच्छा होता है और बच्चों जैसे कि चेन नहीं में प्रॉब्लम थ चेन करती है वह तो जैसे कि इसमें है अच्छों टैक्स का हमारे लिए किया जाता है यह नहीं के किसी और के लिए किया जाता आपने अब घुक मारे प्शे ओर चाह यहां सांड को पाइस जाते है मैं पर बच्चों को बहुआ होते हैं कुछ बहुत गंदिवे होते hè लिकिन हमारा इस chapter में public facilities के बारे में बताया गया है कि government किस तरह उनको handle करती है, इसको आपको read करना it is a very easy chapter now let's come to the exercise work बच्चों यह हमारी exercise है यह बच्चो need लिखा है needs, N-E-E-D-S question number one who makes provisions for essential services तो इसमें government makes provision for essential services question number two explain what is right to life इसको आप neglect कर जेगे, यह नहीं है, गलत है यह page number 170 पर हमाएंगे तो यह उपर दिखरा है, आपको right to life under article 21 इसको लेकर afford तक आप करेंगे neglect this, यह आपका नहीं होगा यह आपका भी confusion नहीं होट चाहिए what is public facility it is page number 169 पर हमाएंगे तो बच्चों every citizen up to public facilities then उसके बाद then question number 4 are public facilities available universally, yes are public facilities part of right to life, yes then इसको बस yes, yes मैं आपका अंसर देना है yes public facilities, मतब आर की जगा आपको yes रिप्लेस करना और फिर आंसर पुरा लिखियेगा ठीक है ना, question number long का first, what is the role of government in providing public facilities, page number 170 long one every year up to here save water, ठीक है बच्चों here's the collection, पहले आपको यहां सिगना the government should be take the responsibility of providing best public facilities यहां, then उसके बाद आपको यह paragraph लिखना है, okay यह exceptra नहीं save water then state some examples regarding the shortage of water, page number 170 here a shortage of water, यहां आपको तीन हो यहां, up to here, okay so, we have completed our chapter मिलेंगे next video में, बाई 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 बच्चों प्राद लिवी cabinet God,